नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. महंगाई आसमान छू रही है, फिर वो घरेलू गैस सिलेंडर हो या फिर किसी भी प्रकार की चीज़ें जो आप यूज़ करते हो। तो वही जो गैस सिलेंडर को लेकर आए दिन उसके रेट बढ़ते हैं और लोगों को ये लगता है कि उनके ये घरेलू निजी चीज़ें जो वो आम ज़िंदगी में डेली उनके इस्तेमाल की चीज़ें वो इतनी महंगी होते चली जा रही है। तो इस बात को लेकर अगर आप थोड़े परेशान हैं तो आपको एक राहत देने वाली खबर हम लेकर आए हैं, जहां पर गैस सिलेंडर के दाम में कटौती होने, होने वाली है। जी हाँ, जिस तरीके से गैस सिलेंडर पिछले कई महीनों से उसके दाम में बढ़ोतरी हुई है, उसके बाद आपको महंगाई से थोड़ी राहत मिल सकती है। गैस सिलेंडर के दाम कम होने वाले। वहीं तेल कंपनियां कमर्शियल और घरेलू सिलेंडर की प्राइस में कमी लाती है, तो यहाँ पर गैस सिलेंडर के कई महीनों से प्राइस बढ़ते जा रहे थे, लेकिन अब ये प्राइस कम होने वाली है। आज से साल का ग्यारहवां महीना शुरू हो चुका है। नवंबर के महीने की शुरुआत के साथ ही लोगों को महंगाई से राहत मिली है। lpg सिलेंडर की प्राइस में बड़ी कटौती की गई है। अब गैस सिलेंडर एक सौ पंद्रह रुपये सस्ता हो गया है। लेकिन हम आपको बता दें कि ये कटौती कमर्शियल lpg सिलेंडर के साथ हुई है। जी हाँ, ये कटौती कमर्शियल lpg सिलेंडर के प्राइस में की गई है। वहीं घरेलू गैस सिलेंडर की प्राइस की बात करें तो वो अपने पुराने रेट पर ही बना हुआ है। देश भर में 14 किलोग्राम वाले घरेलू गैस सिलेंडर की प्राइस में 6 जुलाई के बाद से कोई बदलाव नहीं किया गया है। कमर्शियल lpg गैस सिलेंडर के प्राइस में कटौती से ही चारों महानगरों में गैस के प्राइस में बदलाव हुआ है। दिल्ली में कमर्शियल lpg गैस सिलेंडर सत्रह सौ चौवालीस रुपये से मिलता है, तो वहीं कोलकाता में कमर्शियल lpg सिलेंडर अठारह सौ छियालीस रुपये में मिलता है। मुंबई में कमर्शियल lpg गैस सिलेंडर सोलह सौ छियानवे रुपये में मिलेगा, तो वहीं चेन्नई में कमर्शियल lpg गैस सिलेंडर अठारह सौ तिरानवे रुपये में मिलेगा। वहीं घरेलू गैस सिलेंडर की बात करें तो दिल्ली में एक हज़ार तिरपन रुपये है, कोलकाता में एक हज़ार उनहत्तर रुपये है, मुंबई में एक हज़ार बावन दशमलव पाँच रुपये है, तो वहीं चेन्नई में एक हज़ार अड़सठ दशमलव पाँच रुपये है। आपको बता दें कि देश की सरकार तेल कंपनियां हर महीने की शुरुआत में कमर्शियल lpg गैस सिलेंडर और घरेलू सिलेंडर की प्राइस में बदलाव करती है। ध्यान देने वाली बात यह है कि पिछले कई महीनों से घरेलू cylinder यानी कि lpg cylinder के प्राइस में किसी तरह का बदलाव नहीं किया गया है। इसके जरिए आम लोगों को बढ़ती महंगाई से राहत देने की कोशिश की गई है। इसके साथ ही कमर्शियल lpg गैस सिलेंडर के प्राइस में लगातार कमी की जा रही है। इसके द्वारा होटल, खाने पीने की दुकान में खाने बनाने के कॉस्ट में भी कमी आएगी। तो वहीं lpg cylinder के घरेलू cylinder की प्राइस में कटौती अभी फिलहाल नहीं की गई है। Commercial gas patch commercial LPG cylinder की प्राइस में कटौती की गई है, जिसके बाद लोगों को थोड़ी राहत मिलेगी। वहीं हम आपको ये भी बता दें कि इस कटौती से अगर बाहर में जो लोग फूड बनाते हैं, जो खाना बनाते हैं, उनके लिए कहीं ना कहीं थोड़ी राहत मिली है। इसी तरह के तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहें News4Nation. धन्यवाद।